नमस्कार दोस्तों, हर माह में आने वाली पूर्णिमा तिथि को बेहद खास माना जाता है। कहते हैं कि इस दिन चाँद की पूजा करने से लाभ मिलता है और साथ ही चंद्र दोष को कम भी किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी कुंडली में भी चंद्र दोष हो तो आप भी पूर्णिमा के दिन विधिवत तरीके से पूजा कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं पूजा की सही विधि क्या है।
Kundli tv के सभी दर्शकों को मेरा यानी GurmitBedi का नमस्कार। हमारे शास्त्रों में और हिंदू धर्म में पूर्णिमा तिथि का विशेष महत्व है। ऐसा माना जाता है कि पूर्णिमा तिथि के दिन चंद्रमा की पूजा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है और समस्त पापों से मुक्ति मिलती है। अगर कुंडली में कोई चंद्र दोष है तो भी इस दिन विधिवत पूजा करके इस दोष को कम किया जा सकता है। हर महीने में एक बार अमावस्या तो एक बार पूर्णिमा तिथि आती है और इस तरह पूरे साल में बारह पूर्णिमा तिथियाँ आती हैं जिनका अलग अलग महत्व होता है। इन सभी पूर्णिमा तिथियों में मार्गशीर्ष मास का बहुत अधिक महत्व है। ये पूरा महीना भगवान श्री कृष्ण की पूजा को खास तौर पर समर्पित होता है। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने मार्गशीर्ष माह को स्वयं का महीना बताया है। इस पूरे माह श्री कृष्ण की पूजा आराधना की जाती है। मान्यता है कि मार्गशीर्ष माह के दिन सत्यनारायण कथा का श्रवण करने से जीवन में संकट दूर होते हैं और शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इस दिन मां लक्ष्मी की पूजा का भी विधान है। पूर्णिमा के दिन लक्ष्मी जी की कृपा पाने के लिए कई तरह के उपाय भी किए जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि पूर्णिमा तिथि के दिन माता लक्ष्मी को खीर का भोग लगाना चाहिए। मार्गशीर्ष पूर्णिमा को हमारे शास्त्रों में मोक्षदायिनी भी बोला गया है। इस दिन दान, ध्यान और स्नान की खास अहमियत होती है तथा इसका बत्तीस गुणा फल जो है वो मनुष्य को मिलता है। कहा जाता है कि इस दिन प्रभु श्री विष्णु तथा माता लक्ष्मी के सच्चे दिल से पूजा करने से मोक्ष के मार्ग खुल जाते हैं। इतना ही नहीं, इस दिन चंद्रमा की भी आराधना की जाती है। पूर्णिमा की रात चंद्रमा भी अपनी सोलह कलाओं से पूर्ण होता है। इस दिन उपवास रखने से कुंडली में चंद्रमा की स्थिति में सुधार होता है तथा मानसिक तनाव तथा उथल पुथल की स्थिति से भी हमें छुटकारा मिलता है। मार्गशीर्ष पूर्णिमा तिथि को पुराणों में भी बहुत खास माना गया है। इस बार शनिवार 18 दिसंबर को मार्गशीर्ष पूर्णिमा है और ये पूर्णिमा बहुत ही शुभ संयोग में है, इसलिए इसका महत्व और बढ़ गया है। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि पूर्णिमा तिथि का जो प्रारंभ है वो 18 दिसंबर शनिवार को प्रातः सात बजकर चौबीस मिनट से होगा और पूर्णिमा तिथि का समापन 19 दिसंबर रविवार को सुबह दस बजकर पांच मिनट पर होगा। ऐसे में जो मार्गशीर्ष पूर्णिमा है वो 18 दिसंबर को मनाई जाएगी। इस साल की मार्गशीर्ष पूर्णिमा बहुत ही शुभ योग में है। 18 दिसंबर को साध्या योग सुबह नौ बजकर तेरह मिनट तक है। उसके बाद शुभ योग प्रारंभ हो जाएगा और उसके बाद शुभ योग पूर्णिमा तिथि तक जो है वो बना रहेगा।
मैं kundli tv के दर्शकों को ये बताना चाहूँगा कि मार्गशीर्ष पूर्णिमा जो है वो 18 दिसंबर के दिन चंद्रमा जो है वो शाम चार बजकर छियालीस मिनट पर उदय होगा। मैं kundli tv के दर्शकों को मार्गशीर्ष पूर्णिमा पर पूजन विधि के बारे में भी ये बताना चाहूँगा कि मार्गशीर्ष पूर्णिमा के दिन प्रातः उठकर प्रभु श्री विष्णु जी का मन ही मन ध्यान करें और व्रत का संकल्प लें। नहाते समय जल में थोड़ा गंगा जल तथा तुलसी के पत्ते डालें और फिर जल को मस्तक पर लगा करके ईश्वर को याद करके प्रणाम करें। साफ वस्त्र धारण करें। इस दिन भगवान विष्णु जी की पूजा माता लक्ष्मी जी के साथ करें। विष्णु जी को पीले फूल अर्पित करें और पीले वस्त्र धारण करके पूजन करें। परिवार के सभी सदस्य एक साथ मिलकर के सत्यनारायण की कथा का पाठ करें। दही का पंचामृत तैयार करें और पंजीरी का भोग लगाएं। प्रसाद सभी लोगों में वितरित करके स्वयं भी ग्रहण करें। इस प्रकार पूर्णिमा में पूजन और चंद्र दर्शन विशेष रूप से फलदायी माना जाता है और इसका बहुत अधिक महत्व है। उपरोक्त तरीके से पूजन करें, आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। तो चलते चलते एक बार फिर से मैं kundli tv के दर्शकों को बता दूं कि जो पूर्णिमा है वो 18 दिसंबर को मनाई जा रही है। आज की पोस्ट में बस इतना ही। मैं GurmitBedi।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।